अगर आप बनाना चाहते हैं कच्चे आम से बनी जैम की recipe को, तो आप ट्राई कर सकते हैं मेरी आज की recipe को। Welcome back to my channel, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल monas recipe पर। शुरू करते हैं मेरे साथ आज की recipe को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। बनाने के लिए मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का कच्चा आम, जिसके मैंने छिलके उतार कर ऐसे बारीक पीसेस में काट दिया है। फिर हमें लेना है एक प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर में ये सारे आम डालकर थोड़ा सा पानी डालकर एक से दो सीटी लगाकर हमें आम को पका लेना है। दो सीटी लगाने के बाद आप ये देखेंगे आम पूरी तरीके से गल चुका है। अब हमें चम्मच की सहायता से या किसी हैवी चीज़ की सहायता से आम को अच्छे से मैश कर देना है। फिर हमें इन सबको छानना है। ये देखिए, हमें सारा काम कुछ इस तरीके से करना है। इस आम के पल्प को छन्नी की मदद से छान कर अलग करना है और इस एक्स्ट्रा पार्ट को हमें फेंक देना है। मेरी इस recipe को कंप्लीट मेजरमेंट के साथ पढ़ना भी चाहते हैं तो विज़िट करें मेरी website W W W dot Mona's recipe dot com पर, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। कच्चे आम के पल्प को आप ऐसी एक कढ़ाई या गहरे बर्तन में लेकर गैस को लो फ्लेम पर रखते हुए हमें इसे पकाना है और साथ ही साथ हमें जितनी क्वांटिटी आम की ली है ठीक उसी कटोरी से या उसी बर्तन से उतनी ही इसमें चीनी भी डालनी है और फिर इसको लो फ्लेम पर पकाना है। डालने के बाद हमें इसे धीमे आंच पर पकाना है। ये देखिए, अभी इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल पानी की तरह है। हमें इसे इतना गड्ढा करना है कि ये बिल्कुल इधर से उधर हिलना नहीं चाहिए। मिनट बाद पकाने के बाद आप देखेंगे इसकी कंसिस्टेंसी में थोड़ा सा चेंज आया है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। आप खुशबू से पता लगाना चाहते हैं कि आपका जैम बनकर तैयार हुआ है या नहीं, तो इसके लिए मैं आपको बताती हूँ। जब आम का जैम बनकर तैयार हो जाएगा तो इसमें से चीनी की बिल्कुल भीनी भीनी सी खुशबू भी आने लगेगी। ये देखिए, अभी आम हल्का गाढ़ा हुआ है, हमें इसे बहुत ही अच्छे से गाढ़ा कर लेना है। ये देखिए, आपका आम का जैम बनकर तैयार है। इसके लिए हम टेस्ट करते हैं। जब हम इसे प्लेट में डालेंगे तो ये इधर उधर हिलना भी नहीं चाहिए। आम के जैम में इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। आपका आम का जैम बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, अगर आपको recipe अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई recipe.